8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर पूरे हिमाचल प्रदेश में ट्रैफिक और कानून व्यवस्था को नियंत्रित करते हुए महिला पुलिस कर्मचारी ही दिखाई देंगी। इसके पीछे का मकसद महिला सशक्तिकरण और महिला पुलिस को उनकी सेवाओं के प्रति सम्मान देना है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर हिमाचल महिला पुलिस की अलग झलक Shimla के रिज मैदान पर देखने को मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर Shimla के रिज मैदान में महिला पुलिस परेड, बाइक स्टंट और साहसिक करतब दिखाएँगी। 1973 में हिमाचल प्रदेश में केवल तीन महिला पुलिस थी, लेकिन अब संख्या 2300 हो गई है। डीजीपी संजय कुंडू ने कहा कि प्रदेश के स्थापना दिवस के स्वर्णिम जयंती वर्ष के मौके पर महिला पुलिस के योगदान व महिलाओं को सम्मान देने के मकसद से women in Himachal Pradesh police कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसका शुभारंभ राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय करेंगे। डीजीपी ने कहा कि हिमाचल के स्थापना दिवस के स्वर्णिम जयंती वर्ष व अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर महिला पुलिस हिमाचल प्रदेश के 50 वर्ष के सफर की झलकियाँ लोगों को दिखाई जाएँगी।
सबसे पहले जनवरी के बाद एक बड़ा दिन 8 मार्च का आ रहा है, जो इंटरनेशनल वुमेंस डे है। उस दिन एक तो इंटरनेशनल वुमेंस डे है, हमारे 50 साल हो गए और हमारी फोर्स में महिलाएँ भी हैं, तो उनका कंट्रीब्यूशन रिकग्नाइज करने के लिए और उनकी रिलेंटलेस सर्विस को अप्रिशिएट करने के लिए हमने एक मेगा इवेंट टाइप किया है। और कल जो इवेंट होगा उसके डिटेल्स मैडम सुमेधा बताएगी, लेकिन मेरे ख्याल से कि हिमाचल के इतिहास में इतना अच्छा प्रोग्राम कभी रिज पे नहीं हुआ होगा। और जो ओवरऑल इसका जो पैकेज है कल के प्रोग्राम का, इतना अच्छा कभी मतलब मेरे, मेरे इतिहास से मेरे को भी बत्तीस तैंतीस साल हिमाचल में हो गए, ऐसा नहीं हुआ होगा। कल सुबह परेड है जिसमें माननीय राज्यपाल महोदय आएंगे। परेड ऑल वुमेन परेड है और उसके बाद एक कॉफ़ी टेबल बुक का रिलीज़ है। शाम को माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे चीफ गेस्ट हैं और women in police in Himachal Pradesh, इस पे एक एग्जीबिशन है जो गेटी के नीचे वाला हॉल एग्जीबिशन है, वहाँ है। और शाम को उसके बाद ऑल वुमेन कल्चरल प्रोग्राम है। सुबह जो परेड है ऑल वुमेन परेड है और शाम को जो प्रोग्राम है ऑल वुमेन कल्चरल प्रोग्राम है। लेकिन जो कल का फंक्शन आप देखोगे, it is not a notion, actually it is a reality. जब आप उनको परेड करते देखेंगे, यूएसी जूडो कराटे करते देखेंगे, मोटर बाइक स्टंट्स करते हुए देखेंगे और जो वेपन ड्रिल है, राइफल ड्रिल करते हुए देखेंगे, वो नोशन और आइडिया रियलिटी में बदल जाएगा।
वहीं डीआईजी सुमेधा द्विवेदी ने बताया कि महिला दिवस पर राजधानी Shimla में महिला पुलिस परेड, महिला पुलिस कर्मियों द्वारा अभी तक के शौर्य को बताने वाली प्रदर्शनी आयोजित की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिस में महिला सशक्तिकरण को लेकर कई तरह के प्रयासों को कार्यक्रम के ज़रिए दिखाया जाएगा। डीआईजी ने कहा कि बड़े अभिनेताओं और बुद्धिजीवियों के बधाई संदेश प्रदेश महिला पुलिस को प्राप्त हुए हैं। उन्होंने कहा कि इन दिग्गजों में हेमा मालिनी, आमिर खान, अनुपम खेर, प्रकाश झा और हंसराज जैसे दिग्गज शामिल हैं।
मैं और मेरी टीम ने ये कोशिश की है कि हम फीमेल कॉप को सेलिब्रेट कर पाएँ। Female cop represents almost 2300 of us, जिसमें लगभग 2100 से ज़्यादा हमारी कांस्टेबल्स हैं। अभी भी महिला अधिकारी गेजेटेड ऑफिसर्स हम सिर्फ तेईस हैं और इसमें मैं प्रोबेशनर्स भी गिन रही हूँ। ये कंसेप्ट सर ने दिया और ये इस जर्नी में मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि इस जर्नी में हमने ये रियलाइज़ किया कि हाँ, हमने अपनी प्रेजेंस मार्क की। 1973 1973 में तीन महिलाएँ आई थी, वो कंपैशनेट ग्राउंड पे आई थी। 1975 में पहला रेगुलर बैच आया था 28 लोगों का। और आज की जो हमारी जर्नी है, मतलब 1973 या 75 से लेकर आप देखिए कि हमने काफ़ी वृद्धि की है। आज आप महिला कॉप को देखेंगे तो आप उसको पीएसओ की फॉर्म में देख सकते हैं। वो वायरलेस ऑपरेटर है, इन्वेस्टिगेटर है, एसएचओ है, चौकी इंचार्ज है। एंड मैं कहना चाहूँगी जैसे इजी जर्नी में मैंने रियलाइज़ किया कि I am the first one जिसको regular charge DIG of a range का दिया गया है। मैं ये कहना चाहूँगी कि इस जर्नी में मैं और मेरी टीम ने ये रियलाइज़ किया कि yes, this was a glorious journey of a female cop. पहले वो एक फॉर्म जो थी या बहुत लिमिटेड वो थी, अब जो है वो हम हर तरह के फोरा पे आ रहे हैं। मतलब उसका हमारा जो है, मैं कहूँगी कि दायरा जो है वो बढ़ता जा रहा है।
Bureau report, city channel, Shimla.